जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लास्ट सिक्स मंथ के करंट अफेयर्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट फिफ्टी क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। और दोस्तों सभी क्वेश्चन को हम बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला हमारा क्वेश्चन है, विनय समरस्य योजना को किस राज्य की सरकार ने शुरू किया है? दोस्तों ये विनय समरस्य योजना जो है इसको कर्नाटक सरकार के द्वारा शुरू किया गया, ठीक है। और कर्नाटक सरकार ने छुआछूत को मिटाने के उद्देश्य से विनय नाम के दलित लड़के के नाम पर विनय समरस्य योजना को शुरू किया है। अब दोस्तों ये योजना कर्नाटक ने शुरू की है। कर्नाटक की राजधानी क्या है? बेंगलुरु। यहाँ के सीएम कौन है? बसवराज मुंबई। और यहाँ के राज्यपाल कौन है? तो थावरचंद्र गहलोत जो हैं ये कर्नाटक के राज्यपाल हैं। नंबर सेकंड क्वेश्चन है, भारत और किस देश के बीच में युद्धाभ्यास खंजर 2022 का नौवां संस्करण हिमाचल प्रदेश में आयोजित किया गया? तो देखो दोस्तों अपने देश भारत और किर्गिस्तान के बीच में युद्धाभ्यास खंजर 2022 का नौवां संस्करण कहाँ पर आयोजित किया गया है? हिमाचल प्रदेश में आयोजित किया गया। और पूछा जाए कि हिमाचल प्रदेश के कहाँ पर, तो हिमाचल प्रदेश के बकलोह में इसका आयोजन किया गया। आयोजन कब किया गया? तो अप्रैल 2022 में। और 2022 में इसका कौन सा संस्करण था? तो 2022 में इसका नौवां संस्करण था। नेक्स्ट वन की यदि हम बात करें दोस्तों, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि हमारी करंट अफेयर्स की ebook लॉन्च हो गई है। इस ebook के बारे में मैं रोज़ आपको बताता हूं, तो जिन्होंने ये डाउनलोड नहीं करी है वो इसको वाई करके डाउनलोड कर सकते हैं। इस ebook के अंदर 50 से ज़्यादा टॉपिक मिल जाएंगे और इन 50 टॉपिक के अलावा 1200 से ज़्यादा और डिटेल एमसीक्यू आपको हमारी इस ebook के अंदर देखने के लिए मिल जाएंगे। जिस प्रकार से मैं डिटेल में करंट अफेयर्स पढ़ाता हूँ, सारा मटेरियल आपको इसी प्रकार से डिटेल में मिल जाएगा। और नेक्स्ट वन की यदि हम बात करें तो हाल ही में फास्टर नामक एक सॉफ्टवेयर को किसने लॉन्च किया है? दोस्तों फास्टर नामक एक सॉफ्टवेयर, और ये किसने लॉन्च किया है? एन वी रमना ने इसको लॉन्च किया है, ठीक है। एन वी रमना कौन है? तो ये सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं, ठीक है। और इन्होंने अदालती कामकाज में तेजी लाने के उद्देश्य से फास्टर नामक एक सॉफ्टवेयर को लॉन्च कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने नीति आयोग का नया उपाध्यक्ष किसको बनाया है? दोस्तों नीति आयोग के नए उपाध्यक्ष बन गए हैं सुमन के बेरी। कौन बन गए हैं? सुमन के बेरी। और ये कौन से नंबर के उपाध्यक्ष बने हैं नीति आयोग के? तो ये तीसरे नंबर के उपाध्यक्ष बने हैं, ओके। और यदि हम बात करें कि सुमन के बेरी कौन है, तो ये प्रसिद्ध इंडियन इकोनॉमिस्ट हैं और ये नीति आयोग के तीसरे उपाध्यक्ष बने हैं, ठीक है। और ये वर्ल्ड बैंक में भी काम कर चुके हैं। यदि हम बात करें कि नीति आयोग के पहले उपाध्यक्ष कौन थे? अरविंद पनगड़िया। दूसरे उपाध्यक्ष कौन थे? राजीव कुमार। तीसरे कौन बन गए हैं? तो सुमन के बेरी बन गए हैं। और नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो जो तत्कालीन प्रधानमंत्री होते हैं वही नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं, ठीक है। अभी नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होंगे? तो श्री नरेंद्र मोदी जी। नेक्स्ट वन की यदि हम बात करें तो किस देश के शोधकर्ताओं ने एच डी वन नामक एक नई आकाशगंगा की खोज की है। दोस्तों एच डी वन नामक एक नई आकाशगंगा की खोज जो है ये जापान देश के शोधकर्ताओं के द्वारा करी गई है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश की ग्राम पंचायत पल्ली को देश की पहली कार्बन न्यूट्रल पंचायत घोषित किया गया? दोस्तों याद रखना, जो ग्राम पंचायत पल्ली है इसको देश की पहली कार्बन न्यूट्रल पंचायत घोषित किया गया है। ये जो पल्ली ग्राम पंचायत है ये कहाँ की ग्राम पंचायत है? ये जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश की ग्राम पंचायत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईपीएल के इतिहास में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बन गए हैं? दोस्तों पूरे आईपीएल के इतिहास में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले जो गेंदबाज हैं ये डेविन ब्रावो बन गए हैं। ठीक है, चेन्नई सुपर किंग्स के ऑलराउंडर हैं डेविन ब्रावो और ये आईपीएल के इतिहास में सबसे ज़्यादा और कितने 171 विकेट लेने वाले गेंदबाज बन गए हैं। नेक्स्ट वन की यदि हम बात करें तो राष्ट्रीय पैरा तैराकी चैंपियनशिप 2022 का खिताब किसने जीता है? दोस्तों राष्ट्रीय पैरा तैराकी चैंपियनशिप 2022 का जो खिताब है ये महाराष्ट्र ने जीता है। ठीक है, और इस साल ये जो चैंपियनशिप है इसका कौन सा वर्जन था? तो इक्कीसवां वर्जन था। इसका आयोजन कहाँ पर किया गया? तो राजस्थान के उदयपुर में इसका आयोजन किया गया और इस प्रतियोगिता में टॉप पर रहा है महाराष्ट्र और दूसरे स्थान पर कौन सा राज्य रहा है? तो कर्नाटक। नेक्स्ट वन की यदि हम बात करें तो विश्व होम्योपैथी दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों विश्व होम्योपैथी दिवस जो है ये 10 अप्रैल को मनाया जाता है। ओके, 10 अप्रैल को मनाया जाता है और इसी दिन दोस्तों 10 अप्रैल 1775 को होम्योपैथी दवा पद्धति के आविष्कारक doctor Christian Friedrich Samuel Hahnemann का जन्म हुआ था। ठीक है, और यदि हम बात करें कि विश्व होम्योपैथी दिवस 2022 की थीम क्या रही, तो होम्योपैथी स्वास्थ्य के लिए लोगों की पसंद, ये 2022 में इसकी थीम रही है। नेक्स्ट वन की यदि हम बात करें तो दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के नए प्रबंध निदेशक कौन बन गए हैं? दोस्तों दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन और इसके नए प्रबंध निदेशक यानी कि एमडी बन गए हैं विकास कुमार। ठीक है, और विकास कुमार ने मंगू सिंह का स्थान लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अप्रैल 2022 को राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण की बैठक का आयोजन कहां पर किया गया? दोस्तों अप्रैल 2022 को राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण की बैठक का जो आयोजन है ये अरुणाचल प्रदेश में किया गया। कहाँ पर? अरुणाचल प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री संग्रहालय का उद्घाटन किसने किया? दोस्तों प्रधानमंत्री संग्रहालय का उद्घाटन जो है ये पीएम नरेंद्र मोदी ने किया और इसका उद्घाटन कहाँ पर किया गया? तो नई दिल्ली में प्रधानमंत्री संग्रहालय का उद्घाटन किया गया, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी दिवस 2022 की थीम क्या है? दोस्तों पृथ्वी दिवस 2022 और 2022 में इसकी थीम क्या ही क्या है? इन्वेस्ट इन अवर प्लानेट, ठीक है। और पृथ्वी दिवस मनाया कब जाता है? तो ये 22 अप्रैल को मनाया जाता है। और यदि आपसे पूछा जाए कि पृथ्वी दिवस की शुरुआत कब करी गई थी, तो 22 अप्रैल 1970 से पृथ्वी दिवस मनाने की शुरुआत करी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय मूल की किस महिला नौसैनिक को अमेरिका की उपराष्ट्रपति कमला हैरिस का कार्यकारी सचिव और रक्षा सलाहकार बनाया गया है? तो देखो दोस्तों भारतीय मूल की हैं, उनका नाम क्या है? उनका नाम है शांति सेठी, ठीक है। और ये महिला नौसैनिक हैं और इनको अमेरिकी, अमेरिका की जो उपराष्ट्रपति हैं कमला हैरिस, इनका कार्यकारी सचिव और रक्षा सलाहकार बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की सरकार ने शिकायतों को ऑनलाइन दर्ज करवाने के लिए जन निगरानी ऐप को लॉन्च किया है? दोस्तों शिकायतों को ऑनलाइन दर्ज करवाने के लिए जन निगरानी ऐप जो है ये लॉन्च किया है जम्मू कश्मीर ने, ठीक है। तो जम्मू कश्मीर सरकार के द्वारा शुरू की गई विभिन्न सरकारी योजनाओं के खिलाफ में ऑनलाइन शिकायत दर्ज करने के लिए सरकार ने जन निगरानी ऐप को लॉन्च किया है। नेक्स्ट वन की यदि हम बात करें तो केंद्र सरकार का प्रमुख वैज्ञानिक सलाहकार किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों केंद्र सरकार का प्रमुख वैज्ञानिक सलाहकार यानी कि पीएसए जो है ये अजय कुमार सूद के लिए नियुक्त किया गया है, ठीक है। और अजय कुमार सूद, सूद ने विजय राघवन का स्थान लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरुजी स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना को किस राज्य ने लॉन्च किया? दोस्तों गुरुजी स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना जो है इसको झारखंड राज्य ने लॉन्च किया, ठीक है। इस योजना के तहत क्या होगा? तो स्टूडेंट को कम ब्याज दर पर 10 लाख रुपए तक का लोन दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में उष्णकटिबंधीय तूफान मैगी ने किस देश को प्रभावित किया? दोस्तों मैगी जो है ये उष्णकटिबंधीय तूफान है, ठीक है, और इसने अभी हाल ही में फिलीपींस देश को प्रभावित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अपनी इलेक्ट्रिक वाहन नीति में ई साइकिलों को शामिल करने वाला पहला प्रदेश कौन सा बन गया है? तो दोस्तों इलेक्ट्रिक वाहन नीति में और ई साइकिलों को शामिल करने वाला पहला राज्य जो है ये कौन सा बन गया है? नई दिल्ली बन गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा खिलाड़ी आईपीएल के इतिहास में रिटायर्ड आउट होने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं? दोस्तों आईपीएल के इतिहास में रिटायर्ड आउट होने वाले पहले खिलाड़ी जो हैं ये रविचंद्रन अश्विन बन गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट वन की यदि हम बात करें तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, बारहवीं सीनियर पुरुष राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप 2022 का खिताब किस राज्य ने जीता है? दोस्तों बारहवीं पुरुष राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप 2022 का खिताब जो है ये हरियाणा ने जीता है, ठीक है। और इसका आयोजन कहाँ पर किया गया? तो इस आयोजन, इस चैंपियनशिप का जो आयोजन है ये मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में किया गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दृष्टिबाधित लोगों के लिए भारत का पहला रेडियो चैनल रेडियो अक्ष कहाँ पर लॉन्च किया गया? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए दोस्तों, दृष्टिबाधित लोगों के लिए भारत का पहला रेडियो चैनल, इसका नाम आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो आप कहेंगे रेडियो अक्ष इसका नाम है। और ये कहाँ पर लॉन्च किया गया है? तो नागपुर में इसको लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, युवाओं को प्रशिक्षण देने के लिए भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय कौशल केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? दोस्तों युवाओं को प्रशिक्षण देने के लिए भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय कौशल केंद्र जो है ये उड़ीसा के भुवनेश्वर में इसको लॉन्च किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय दलहन और अनाज संघ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? दोस्तों भारतीय दलहन और अनाज संघ के नए अध्यक्ष जो हैं ये बिमल कोठारी बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इकहत्तरवीं सीनियर राष्ट्रीय बास्केटबॉल चैंपियनशिप 2022 का खिताब किसने जीता है? दोस्तों इकहत्तरवीं राष्ट्रीय बास्केटबॉल चैंपियनशिप 2022 का खिताब जो है ये तमिलनाडु ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश ने अप्रैल 2022 को एक नया पृथ्वी अवलोकन उपग्रह लॉन्च किया? दोस्तों पृथ्वी अवलोकन उपग्रह ये किस देश ने लॉन्च किया है? ये चाइना ने लॉन्च किया है। नेक्स्ट वन की हम बात करें तो विदेशियों के लिए आयुष वीज़ा जारी करने की घोषणा किसके द्वारा की गई? दोस्तों विदेशियों के लिए और आयुष वीज़ा जारी करने की घोषणा जो है ये नरेंद्र मोदी जी के द्वारा की गई। इस वीज़ा से भारत आने वाले विदेशी नागरिकों के लिए आयुष दवा का लाभ लेने का जो रास्ता है ये आसान हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रमंडल खेल 2026 की सूची से किन तीन खेलों को हटा दिया गया है? दोस्तों राष्ट्रमंडल खेल 2026, ठीक है, सबसे पहले आपको याद रखना है कि 2026 में इसका कौन सा संस्करण होगा, तो तेईसवां संस्करण होगा। और इसका आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया में इसका आयोजन किया जाएगा, ठीक है। और राष्ट्रमंडल खेल महासंघ ने अप्रैल 2022 को राष्ट्रमंडल खेल 2026 की सूची से कुश्ती, निशानेबाजी और तीरंदाजी, ठीक है, कुश्ती, निशानेबाजी और तीरंदाजी तीन खेलों को हटाने की घोषणा कर दी है। और याद रखना इन तीन खेलों में ही, ठीक है, इन तीनों खेल में अपना देश भारत जो है ये हमेशा अच्छा प्रदर्शन करता था, हमेशा टॉप पर रहता था और यही तीन खेल जो हैं ये हटा दिए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त यानी कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन बने हैं? तो इंडिया के न्यू चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो हैं ये राजीव कुमार बन गए हैं। और कौन से नंबर के? पच्चीसवें नंबर के। राजीव कुमार जो हैं ये किसकी जगह पर बने हैं? तो सुशील चंद्रा का इन्होंने स्थान लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तमिलनाडु सरकार ने किस दिन समानता दिवस के रूप में घोषित किया है? तो दोस्तों तमिलनाडु की सरकार ने समानता दिवस के रूप में घोषित किया है चौदह अप्रैल को, ठीक है। तो तमिलनाडु राज्य के द्वारा डॉक्टर अंबेडकर जयंती यानी कि चौदह अप्रैल के अवसर को समानता दिवस के रूप में घोषित किया है, ठीक है। तो चौदह अप्रैल को तमिलनाडु में अंबेडकर जयंती तो मनाई जाएगी, ठीक है, लेकिन समानता दिवस भी मनाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलम नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलम नामक एक वेबसाइट को किसने लॉन्च किया है? दोस्तों कलम नामक एक वेबसाइट जो है इसको लॉन्च किया है लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने, ठीक है। तो लोकसभा के अध्यक्ष ओम बिरला ने स्थानीय साहित्य को समर्थन और प्रोत्साहित करने के लिए कलम नामक एक वेबसाइट को लॉन्च किया है। इसको लॉन्च करने का उद्देश्य क्या है? तो हिंदी साहित्य को लोकप्रिय बनाना तथा अनुभवी और युवा लेखकों व कवियों को उनके लेखन और स्थानीय साहित्य के प्रति एक मंच प्रदान करना इसका उद्देश्य है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत ने अपना पहला मंकी पॉक्स का मामला किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में दर्ज किया? दोस्तों भारत ने अपना पहला मंकी पॉक्स का जो मामला है ये केरला में दर्ज किया है। कहाँ पर? केरला में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा भारतीय राज्य टाइम पत्रिका के world's 50 greatest place of 2022 में शामिल है? तो कौन सा भारतीय राज्य शामिल है? केरला, ठीक है। और दोस्तों टाइम पत्रिका ने केरला को भारत के सबसे खूबसूरत राज्यों में से एक बताया है। और दोस्तों भारत का पहला यूनेस्को विश्व धरोहर शहर कौन सा है? अहमदाबाद, ठीक है। तो अहमदाबाद को भी 2022 के विश्व के 50 महानतम स्थानों की सूची में शामिल किया गया है, याद रखना। नेक्स्ट वन की यदि हम बात करें तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों कि बहरीन ग्रैंड प्रिक्स 2022 का खिताब किस खिलाड़ी ने जीता है? दोस्तों बहरीन ग्रैंड प्रिक्स 2022 और इसका खिताब जो है ये चार्ल्स लेक्लर ने जीता है, ठीक है। तो चार्ल्स लेक्लर ने बहरीन इंटरनेशनल सर्किट में आयोजित formula one Bahrain grand prix 2022 का खिताब जीता है। और दोस्तों दूसरे स्थान पर कौन रहे हैं? तो दूसरे स्थान पर रहे हैं स्पेन के Carlos Sainz junior. Next one की हम बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विधानसभा में स्वास्थ्य का अधिकार यानी कि राइट टू हेल्थ विधेयक पेश करने का ऐलान करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा बन गया है? तो दोस्तों वो बन गया है राजस्थान। तो स्वास्थ्य का अधिकार यानी कि राइट टू हेल्थ मतलब हर नागरिक के स्वास्थ्य की जिम्मेदारी अब सरकार की होगी और इसके लिए विधेयक का ऐलान करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है राजस्थान, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या है? तो सरकारी और प्राइवेट हॉस्पिटल के माध्यम से गुणवत्तापूर्ण और सस्ती स्वास्थ्य सेवा प्रदान करना इसका प्रमुख उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे देश का अगला थल सेना अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? दोस्तों देश के नए थल सेना अध्यक्ष जो हैं ये लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे बनाए गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस क्रिकेटर को मालदीव सरकार के द्वारा प्रतिष्ठित स्पोर्ट्स आइकन अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया? दोस्तों मालदीव सरकार के द्वारा स्पोर्ट आइकन अवार्ड 2022 किसको दिया गया है? सुरेश रैना को दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय खुफिया एजेंसी इंटेलिजेंस ब्यूरो के नए निदेशक कौन बने हैं? दोस्तों इंटेलिजेंस ब्यूरो यानी कि आईबी के न्यू डायरेक्टर बन गए हैं तपन कुमार डेका। कौन बन गए? तपन कुमार डेका। और तपन कुमार डेका ने अरविंद्र कुमार का स्थान लिया है। आईबी का फुल फॉर्म इंटेलिजेंस ब्यूरो इसकी स्थापना अठारह सौ सतासी हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली के अंदर स्थित है। नेक्स्ट वन की बात करें तो जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय की पहली महिला कुलपति कौन बनी है? दोस्तों जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय यानी कि जे एन यू, और इसकी पहली महिला कुलपति जो हैं ये शांति श्री धुलीपुड़ी पंडित बनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वित्त वित्त वर्ष 2021-22 में भारत का सबसे अधिक सब्जी उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा बन गया? दोस्तों वित्त वर्ष 2021-22 में सबसे अधिक सब्जी उत्पादन करने वाला राज्य बन गया है उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुजरात विधानसभा की पहली महिला अध्यक्ष कौन बन गई बनी है? तो नीमाबेन आचार्य बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने उत्तराखंड को भ्रष्टाचार मुक्त बनाने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? दोस्तों उत्तराखंड को भ्रष्टाचार मुक्त बनाने के लिए भ्रष्टाचार मुक्त उत्तराखंड ऐप 1064 लॉन्च किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दिल्ली खेल विश्वविद्यालय की प्रथम कुलपति कौन बनी है? दोस्तों दिल्ली खेल विद्यालय की जो प्रथम कुलपति हैं ये कर्णम मल्लेश्वरी बनी है, ठीक है। और देखो दोस्तों ये कौन है? तो ये वेट लिफ्टर यानी कि भारोत्तोलक हैं और ये कहाँ से बिलोंग करती हैं? तो ये आंध्र प्रदेश से बिलोंग करती हैं और ये ओलंपिक में कोई पदक जीतने वाली भारत की पहली महिला एथलीट हैं, ठीक है। और इन्होंने कोई पदक कब जीता था? तो इन्होंने सिडनी ओलंपिक जो कि 2000 में हुआ था इसमें ब्रॉन्ज मेडल इन्होंने जीता था और ये ओलंपिक के अंदर कोई पदक जीतने वाली भारत की पहली महिला एथलीट हैं। ये फैक्ट आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Hurun global health care rich list 2022 में सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के अध्यक्ष को टॉप स्थान मिला है, इनका नाम क्या है? तो दोस्तों इनका नाम है डॉक्टर साइरस एस पूनावाला, ठीक है। तो इस रिच लिस्ट के अनुसार Cyrus S Poonawalla health care sector में, याद रखना साइरस एस पूनावाला जो हैं ये हेल्थ केयर सेक्टर में अब सबसे अमीर अरबपति बन गए हैं। नेक्स्ट वन की यदि हम बात करें तो हाल ही में किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री जे डी रिम्बाई का निधन हो गया? दोस्तों जे बी रिम्बाई का हाल ही में निधन हो गया है। ये किस राज्य के पूर्व सीएम थे? तो ये मेघालय के पूर्व सीएम थे, ठीक है। और अप्रैल 2022 को इनका तिरासी वर्ष का तिरासी वर्ष की आयु में निधन हो गया। और ये मेघालय के सीएम कब बने थे? तो 2006 में ये मेघालय के सीएम बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजी भाषा दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों अंग्रेजी भाषा दिवस जो है ये हर साल 23 अप्रैल को मनाया जाता है, ठीक है। और 23 अप्रैल को विश्व के महान अंग्रेजी लेखक विलियम शेक्सपियर की जन्मतिथि और पुण्यतिथि दोनों हो, दोनों होती हैं, ठीक है। तो इसी के रूप में अंग्रेजी भाषा दिवस मनाया जाता है कब? 23 अप्रैल को। इनका जन्म कब हुआ था विलियम शेक्सपियर का? तो 23 अप्रैल पंद्रह सौ चौंसठ में। निधन कब हुआ था? तो 23 अप्रैल 1616 में इनका निधन हुआ था। तो इनकी जन्मतिथि और पुण्यतिथि के रूप में अंग्रेजी भाषा दिवस मनाया जाता है कब? 23 अप्रैल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रमंडल खेल 2026 का आयोजन कहां पर किया जाएगा? तो मैं आपको फैक्टों में बता भी चुका हूं कि राष्ट्रमंडल खेल 2026 का जो आयोजन है ये ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया में किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के खादी और हस्तशिल्प के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बन गए हैं? दोस्तों हम बात कर रहे हैं बिहार के खादी और हस्तशिल्प के नए ब्रांड एम्बेसडर की, तो ये अभिनेता मनोज तिवारी बने हैं। इसी क्रम में एक क्वेश्चन और पूछा जाएगा कि हाल ही में खादी पेंट का ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया गया है? दोस्तों केंद्र सरकार ने खादी पेंट का ब्रांड एम्बेसडर जो है ये नितिन गडकरी को बनाया है। और नितिन गडकरी आपको पता होगा कि ये वर्तमान में केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री हैं। दोस्तों यहाँ पर हमने करंट अफेयर्स के लास्ट सिक्स मंथ के फिफ्टी क्वेश्चन को डिस्कस किया डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में। यदि आपको इसी प्रकार से डिटेल में करंट अफेयर्स पढ़ना है, टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स पढ़ना है, तो हमारी अपडेट ई बुक को बाय करके डाउनलोड कर लें। इस ई बुक की लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन आपके लिए चैलेंजिंग क्वेश्चन, इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है कि पीयूष गोयल की जगह पर जी ट्वेंटी दो हज़ार तेईस के लिए भारत का नया शेरपा किसको नियुक्त किया गया है। ठीक है, आपको बताना है इसका आंसर। और यदि आप चाहें तो इस क्वेश्चन के बारे में डिटेल भी लिख सकते हैं। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको वीडियो कैसा लगा ईमानदारी से कमेंट करके कमेंट सेक्शन में बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। जो न्यू स्टूडेंट हैं हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबा लें ताकि जब भी मैं इसी प्रकार का नया वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके, आप हमारा वीडियो सबसे पहले देख सकें। इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारी प्लेलिस्ट को विजिट करें। प्लेलिस्ट की लिंक आपको यहाँ पर आई बटन में मिल जाएगी, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो जो स्टूडेंट Group D की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, तो Group D के लिए स्पेशल ebook लॉन्च होने वाली है ट्वेंटी फाइव जुलाई तक, ठीक है। तो 25 जुलाई को स्पेशल Group D की ebook लॉन्च हो जाएगी। इस ebook के अंदर आपको क्या-क्या मिलेगा, तो स्टैटिक जीके आपको मिल जाएगा टॉपिक वाइज, ठीक है, आपको साइंस मिल जाएगा टॉपिक वाइज और आपको करंट अफेयर्स मिल जाएगा टॉपिक वाइज, ठीक है। तो ये तीन सब्जेक्ट आपको टॉपिक वाइज मिल जाएंगे डिटेल में, जिस प्रकार से मैं आपको पढ़ाता हूँ। तो दोस्तों थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। राम राम, दुआ सलाम, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।